मोधी सरकार के दूसरे कारेकाल का एक वर्ष पूरा हो चुका है ऐसे में भाजपा केंद्र सरकार की उपलब्धियों को जनता के बीच रखने जा रही है डिजिटल अभ्यान के माधम से केंद्र सरकार की उपलब्धियों को जनता के सामने रखा जाएगा इसे लेकर केंद्रिय जलशक्ती मंत्री गज़ेंद्र सिंग शेखावत जैपूर दौरे पर रहे शेखावत ने भजपा प्रदेश धक्ष सतीश पूनिया के आवास पर पहुँचकर उनसे मुलाकात की दोनों नेताओं ने वर्चुल रैलियों पर एक घंटे तक चर्चा कर रूप रेखा तयार की केंद्रिय मंत्री गज़ेंद्र सिंग शेखावत ने कहा कि कोरोना आपदा के बीच खुशी का इज़ार करना ठीक नहीं है लेकिन फिर भी सरकार ने जो बड़े कदम उठाए हैं उनको जनता के बीच रखा जाएगा नरेंद्र मोदी जी के नेतरत मोदी टू का एक साल पूरा हुआ है जिस तरह की परिस्तेतियां अब ही देश और दुशिया में है इसको लेकर के ऐसे समय में किसी तरह का लेकिन सरकार ने पिछले एक वर्ष में जिस तरह के महत्वपूर्ण मिर्ने कि और जिन बड़े रिफॉर्म्स के मार्गम से देश को आठे बढ़ाने के लिए काम किया और इस आपदा को भी अवसर में बदलने के दुश्चिकों से जिस तरह से आत्मनिरबर बारत बनाने का पैट जो है एलान झाल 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 झाल